नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि एक प्रोफेशनल इनवॉइस के ऊपर क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए जिसमें आपका इनवॉइस एक प्रोफेशनल इनवॉइस दिखाई दे। जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी कंपनी के इनवॉइस के ऊपर किस तरह से लोगो प्रिंट कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने इनवॉइस के ऊपर किस तरह से अपनी बैंक डिटेल्स को प्रिंट कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप कोई सेलर हैं और किसी आइटम को सेल करते हैं तो उस आइटम के नीचे आप डिस्क्रिप्शन किस तरह से ऐड कर पाएंगे। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप अपने इनवॉइस का डुप्लीकेट या ट्रिप्लीकेट बिल प्रिंट करना चाहते हैं तो वो आप किस तरह से कर सकते हैं। ये सारे डाउट्स मैं आपको इसी वीडियो में क्लियर करने वाला हूं, तो बने रहिए हमारे साथ। मैं हूं विनोद। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम चले जाते हैं अपनी टैली स्क्रीन पर। यहां पर जाने के बाद मैं आपको पहले दिखा दूं कि हमारे इनवॉइस के ऊपर कोई भी लोगो नहीं है। उसके बाद मैं आपको लोगो लगा के दिखाऊंगा। इसके लिए हम चले जाते हैं सबसे पहले डे बुक के ऊपर। डे बुक पे जाने के बाद आपको जाना है सेल्स के ऊपर। सेल्स के ऊपर जाने के बाद यहाँ पर आपको ऑल्ट पी करना है, प्रिंट करना है। प्रिंट करने के लिए पहला ऑप्शन जो करंट दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है आपको। इसके बाद आपको यहाँ प्रीव्यू देख लेना है। आप देखेंगे यहाँ पर कोई भी लोगो शो नहीं हो रहा है। तो अब हम यहाँ पर लोगो लगाएंगे। तो लोगो लगाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, वापस ऑल्ट पी करना होगा। ऑल्ट पी करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन है कॉन्फ़िगरेशन का। इस कॉन्फ़िगरेशन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन है include company logo applicable to print export and email. इस पे आपको क्लिक करना होगा और इस वाले ऑप्शन को एक्टिवेट करना होगा। इस पे आप डबल क्लिक कर दीजिए या फिर एंटर प्रेस कर दीजिए। यहाँ पर आपका ये जो ऑप्शन नो है इसको येस करा दीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए। इसके एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको कैप्सूल्स ले लेना है। इसके बाद इसकी कुछ टर्म एंड कंडीशंस हैं, मैं पहले आपको ये समझा देता हूँ। जिसमें सबसे पहली कंडीशन है only BMP and JPG file format are supported, यानी जो भी आप लोगों की फाइल यहाँ पर लगाएंगे उसका जो फॉर्मेट होना चाहिए या तो वो BMP यानी बिटमैप इमेज का होना चाहिए और या तो फिर वो JPEG होना चाहिए यानी जॉइंट फोटोग्राफ फाइल होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन ये कहता है कि recommended file size is 96 pixel in width by 80 pixel in height, यानी कि आप यहाँ पर जो भी फाइल को अटैच करेंगे उस फाइल का जो साइज होना चाहिए वो 96 पिक्सल विड्थ होनी चाहिए और 80 पिक्सल हाइट होनी चाहिए। इसके बाद जो तीसरी कंडीशन है वो कहता है company logo can be printed only on specified reports and vouchers only, यानी कि रिपोर्ट्स और वाउचर के ऊपर ही आपका लोगो प्रिंट होगा। इसके अलावा अगर आप इसे कहीं और प्रिंट करने की कोशिश करेंगे तो वो वहां पर शो नहीं होगा। तो चलिए अब सबसे पहले हम यहाँ पर अपनी फाइल को लगा देते हैं। तो इसके लिए आपके पास एक लोगो बना हुआ होना चाहिए और उस लोगो का साइज आप किस तरह से मेंटेन करेंगे यानी इसके हिसाब से आप किस तरह से उसको एडजस्ट करेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। इसके लिए आपको अपने सिस्टम में पेंट खोल लेना है। अगर आपको पेंट खोलना नहीं आता तो अब मैं बता देता हूं पेंट आप किस तरह से खोल सकते हैं। इसके लिए आपको प्रेस करना होगा window plus R। Window plus R करके यहाँ पर आपको लिखना होगा MS paint और ओके कर देना होगा। यहाँ पर आप देखेंगे आपका पेंट ओपन हो जाएगा।
पेंट ओपन होने के बाद यहाँ पर आप फाइल को अपनी सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ से जाकर के ओपन में जाकर के यहाँ से अपनी फाइल सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ से हम देख लेते हैं हमारी फाइल कहाँ है। तो हमारी फाइल यहाँ पर है। यहाँ से हम ले लेते हैं अपनी फाइल को। तो यहाँ पर देखेंगे हमारा ये लोगो शो हो रहा है। हमने इस लोगो को यहाँ से ओपन कर लिया। अब ये जो लोगो का साइज है वो काफ़ी बड़ा साइज है। इस साइज को हम इसके अकॉर्डिंग कैसे एडजस्ट करेंगे, यानी कि ये जो हमें कंडीशन बता रहा है उसके हिसाब से हम इसको किस तरह से एडजस्ट करेंगे। तो इसके लिए हम चले जाते हैं वापस अपने पेंट के ऊपर। यहाँ पर जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा रिसाइज का। आपको इस रिसाइज पे क्लिक करना है। रिसाइज पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको ले लेना है पिक्सल, क्योंकि यहाँ पर जो वैल्यू आ रही है वो परसेंटेज में आ रही है, हमें पिक्सल में चाहिए। यहाँ से हम इसको पिक्सल में कन्वर्ट कर लेते हैं। इसके बाद आप देखेंगे इसका जो हॉरिजॉन्टल साइज है वो 600 पिक्सल है और वर्टिकल साइज 600 पिक्सल है। यहाँ पर जो मेंटेन का ऑप्शन है इसके ऊपर जो चेक बॉक्स है इसके टिक को यहाँ से आपको हटा देना होगा। इसके बाद इसके हिसाब से यहाँ पर जो भी साइज है हमारा वो डाल देंगे। तो हमारा यहाँ पर 96 पिक्सल विड्थ थी और 80 पिक्सल हमारी हाइट थी, तो हम यहाँ पर वो पुट कर लेते हैं और उसके बाद कर देते हैं इसे ओके। ओके करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर हमारा ये साइज में कन्वर्ट हो गया। इसके बाद इसको आप सेव कर दीजिए। सेव करने के लिए फाइल पे जाइए, यहाँ पर हम सेव एज करते हैं इसको। सेव एज करने के बाद यहाँ पर डेस्कटॉप पे इसे कोई भी नाम दे देते हैं, जैसे मैंने नाम दे दिया 123, और इसके बाद मैं इसको यहाँ पर सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद ये हमारा काम हो गया। आप चले जाते हैं हम लोग टैली के ऊपर और यहाँ पर अब मुझे फाइल की लोकेशन देनी है। तो अब इस फाइल की लोकेशन हमें कैसे मिलेगी, तो इसके लिए हम चले जाते हैं अपने डेस्कटॉप पे। अब यहाँ से आपको इसकी लोकेशन निकालनी होगी, तो वो लोकेशन आप किस तरह से निकाल सकते हैं, इसके लिए आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करना होगा। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको जाना होगा ओपन विथ के अंदर। ओपन विथ के अंदर जाने के बाद यहाँ पर आपके सामने इंटरनेट एक्सप्लोर शो हो रहा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आपके सामने इंटरनेट एक्सप्लोर शो ना हो तो यहाँ से आपको जाना होगा चूज अनदर ऐप्स के अंदर और यहाँ से आपको लेना होगा मोर ऐप में जाकर के इंटरनेट एक्सप्लोर सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ देखेंगे आपका इंटरनेट एक्सप्लोर आ गया। इसको सिलेक्ट करके हम यहाँ पर ओके कर देंगे। ओके करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे इसका ये जो पाथ आ गया, यानी ये जो इसका एड्रेस आ गया, यही एड्रेस मुझे चाहिए था। तो इस एड्रेस को हम सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करके इसकी कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद अपनी टैली में वापस आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद हम कंट्रोल we कर देंगे, यानी इसको पेस्ट कर देंगे इस लोकेशन को, और उसके बाद हम सेव कर देंगे इसको एंटर करके। अब यहाँ पर जो हमारी लोगो की लोकेशन थी वो यहाँ पर देखिए शो हो गई है। अब मैं आपको एक बार इसका इनवॉइस प्रिंट करके दिखा देता हूँ। इसके लिए आप स्कैप करिए, पीछे आ जाइए, यहाँ पर ऑल्ट पी करिए। ऑल्ट पी करने के बाद यहाँ पर करंट पे क्लिक करिए और यहाँ से चले जाइए प्रीव्यू के ऊपर। अब आप देखेंगे यहाँ पर हमारा लोगो शो हो गया। इसके बाद आप स्कैप करके पीछे आ जाइए और उसके बाद फिर से ऑल्ट पी करिए। ऑल्ट पी करने के बाद कॉन्फ़िगरेशन में वापस चले जाइए। यहाँ से मैं आपको और भी तरीके बता देता हूँ अपने फाइल पाथ को इंपोर्ट करने के लिए। तो यहाँ पर वापस चले जाइए। यहाँ पर जाने के बाद एंटर प्रेस करिए। एंटर प्रेस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने तीन ऑप्शंस हैं। इन तीनों ऑप्शन की मदद से भी आप इजीली अपने फाइल को फाइंड कर सकते हैं। जैसे सबसे पहला ऑप्शन जो स्पेसिफाइड पाथ था जो मैंने आपको बताया, इस पर क्लिक करके आप अपने लोकेशन को यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। दूसरा जो ऑप्शन है वो है आपका सिलेक्ट फ्रॉम ड्राइव। यहाँ पर क्लिक करके आप अपने ड्राइव के अंदर जा करके जहां पर भी आपकी फाइल रखी हुई है, यानी जहां पर भी आपका लोगो रखा हुआ है, वो आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। तीसरा जो ऑप्शन है वो है शो लेस। यहाँ पर आपके सामने रिसेंट फाइल शो करेंगी जो भी आपने लोकेशन ली हुई है।
तो इस तरीके से आप अपने कंपनी के इनवॉइस के ऊपर अपने लोगो को प्रिंट करा सकते हैं। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने इनवॉइस के ऊपर किस तरह से बैंक डिटेल प्रिंट कर सकते हैं। तो इसके लिए आप स्कैप करके पीछे आ जाइए। पीछे आने के बाद आपको क्रिएट में जाना होगा। यहाँ से आपको जाना होगा लेजर्स में और यहाँ पर आपको अपने बैंक का एक लेजर क्रिएट करना होगा। तो मैं यहाँ बना लेता हूँ SBI bank और इसको अंडर ऑफ डाल दूंगा बैंक अकाउंट के। और इसके बाद मैं यहाँ पर अपने अकाउंट का नंबर डाल देता हूँ। इसके डालने के बाद आपको सिर्फ एंटर करके इसको सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपको स्कैप करके पीछे आना है, जाना है अपने डे बुक के ऊपर और यहाँ से जाने के बाद आपको सेल्स में चला जाना है जो आपने सेल कर रखी है। यहाँ पर जाने के बाद आपको ऑल्ट पी करना है, यानी प्रिंट करना है वापस से, और यहाँ से आपको करंट पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको जाना है कॉन्फ़िगर के ऊपर और यहाँ से आपको सर्च करना है बैंक। बैंक नेम सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको जाना है शो बैंक डिटेल्स के ऊपर और यहाँ पर डबल क्लिक करके आपको इसे एक्टिवेट कर देना है। एक्टिवेट करने के बाद आप इसके नीचे देखेंगे एक ऑप्शन और आपका शो होगा बैंक नेम का, तो यहाँ पर आप डबल क्लिक करिए। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर डिफॉल्ट को हटा करके अपने बैंक को सिलेक्ट कर लीजिए, जो भी बैंक को आप यहाँ पर शो कराना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपकी बैंक की सारी डिटेल्स यहाँ पर ऑटोमेटिक शो हो जाएंगी। इसके बाद स्कैप करके आप पीछे आ जाइए और पीछे आने के बाद यहाँ पर प्रीव्यू पे जाइए। प्रीव्यू में आने के बाद आप यहाँ पर जूम करके इसको देखिए, यहाँ पर आपकी सारी बैंक की डिटेल्स शो हो गई। और अब मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने इनवॉइस के ऊपर अपने आइटम के नीचे डिस्क्रिप्शन को किस तरह से ऐड कर सकते हैं। तो आप स्कैप करके एक बार पीछे चले जाइए। पीछे जाने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपका आइटम है बट उसकी डिस्क्रिप्शन यहाँ पर शो नहीं हो रही है। तो इसके लिए आपको कुछ सेटिंग्स चेंज करनी पड़ेंगी। तो इसके लिए हम स्कैप करके एक बार पीछे चले जाते हैं। पीछे जाने के बाद आपको जाना है सबसे पहले ऑल्टर वाले ऑप्शन पे। ऑल्टर वाले ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ से आपको जाना है स्टॉक आइटम्स पे। स्टॉक आइटम में जाने के बाद यहाँ से आपको जिस भी आइटम के अंदर चेंजेस करनी है उस आइटम को सिलेक्ट करना है। तो मान लीजिए मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ माउस को। माउस को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर मुझे आइटम की डिस्क्रिप्शन ऐड करनी है। आप देखेंगे यहाँ पर डिस्क्रिप्शन का कोई भी ऑप्शन शो नहीं हो रहा है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर F12 press करना है। F12 press करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन शो हो जाएगा provide description for stock item. आपको इस वाले ऑप्शन को येस करा देना है। इसको येस कराने के बाद अब इसे सेव कर दीजिए। यहाँ पर आप अपनी डिस्क्रिप्शन ऐड कर दीजिए, माउस की जो भी डिस्क्रिप्शन है आप यहाँ पर इसे सेव कर दीजिए। तो मैं यहाँ पर अपनी माउस की डिस्क्रिप्शन को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद यहाँ पर इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो मैंने माउस की डिस्क्रिप्शन को यहाँ पर ऐड कर दिया और इसे सेव कर देता हूँ Ctrl A करके। इसके बाद मैं कीबोर्ड को सिलेक्ट करता हूँ। कीबोर्ड की डिस्क्रिप्शन यहाँ पर पहले से ही ऐड है, अगर नहीं है तो आप वापस यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद मैं इसको भी सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको जाना है वाउचर्स के अंदर। वाउचर्स में जाने के बाद मैं एक एंट्री पास करके आपको दिखाता हूँ, साथ के साथ उसमें ये भी दिखाऊंगा कि डिस्क्रिप्शन आपकी किस तरह से शो होगी। तो इसके लिए आप ले लीजिए किसी पार्टी का नेम। तो मैं ले लेता हूँ यहाँ पर अमन कॉर्पोरेशन, जो कि मेरा कस्टमर है जिसको मैं कोई माल सेल कर रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पर इसे सेव कर दीजिए और यहाँ पर ले लीजिए सेल। सेल लेने के बाद यहाँ पर स्पेस दबाइए और यहाँ से आप अपने आइटम्स को ले सकते हैं। इससे पहले आप आइटम लें, आपको एक सेटिंग यहाँ पर और चेंज करनी होगी। यहाँ पर प्रेस करना होगा F12।
F12 press करने के बाद आपको ध्यान रखना होगा, यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा आपका provide additional description for stock item. इस वाले ऑप्शन को भी आपको येस कराना होगा। अगर आप इस ऑप्शन को येस नहीं कराते हैं तो यहाँ पर इनवॉइस के ऊपर आपकी ये डिटेल शो नहीं होगी। तो चलिए इसके लिए आप वापस आइटम को सिलेक्ट कर लीजिए। माउस लेने के बाद यहाँ पर माउस की जो डिस्क्रिप्शन थी आपके सामने देखेंगे शो हो गई। इसके बाद आप इसे एंटर प्रेस कर दीजिए। यहाँ पर इसकी क्वांटिटी डाल दीजिए, इसके बाद इसका प्राइस डाल दीजिए जितना भी इसका प्राइस है, और उसके बाद इसे एंटर कर दीजिए। एंटर प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर दूसरा आइटम ले लीजिए, स्पेस वापस से दबाइए और यहाँ से ले लेते हैं हम लोग कीबोर्ड को। कीबोर्ड लेने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर कीबोर्ड की डिस्क्रिप्शन भी आपके सामने शो हो गई। आप सिंपल एंटर प्रेस करिए। अगर आप और भी एक्स्ट्रा कोई डिस्क्रिप्शन ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर एक्स्ट्रा डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हैं। इसके बाद इसे एंटर करके सेव कर दीजिए। यहाँ पर डाल दीजिए क्वांटिटी, तो मैं यहाँ ले लेता हूँ 10 पीस। यहाँ प्राइस ले लेता हूँ, मैंने ले लिया 300 और इसके बाद मैं इसको एंटर करके सेव करता हूँ। सेव करने के बाद यहाँ पर मैं अपना टैक्सेशन ले लेता हूँ, तो टैक्सेशन था हमारा IGST। इसके बाद आप इसको सेव कर दीजिए। सेव करने के बाद मैं इसको आपको प्रीव्यू करके दिखाता हूँ। स्कैप करके पीछे आ जाइए, डे बुक में आ जाइए। डे बुक में आने के बाद तो यहाँ से जो हमने दूसरी सेल की थी वो की थी हमने अमन कॉर्पोरेशन को, तो यहाँ से अमन को सिलेक्ट करते हैं, एंटर प्रेस करते हैं। यहाँ पर प्रेस करिए Alt P। Alt P press करने के बाद करंट में जाइए। करंट में जाने के बाद यहाँ प्रीव्यू में आ जाइए। प्रीव्यू में जाने के बाद Alt Z करके इसको जूम करिए। आप देखेंगे यहाँ पर आपकी जो भी आइटम्स थे उनकी डिस्क्रिप्शन यहाँ नीचे शो अप हो गई। तो इस तरीके से आप अपने आइटम्स के नीचे डिस्क्रिप्शन को ऐड कर सकते हैं। अब आप चाहते हैं आपका जो बिल हो वो ओरिजिनल शो हो और उसके बाद इसके डुप्लीकेट और ट्रिप्लीकेट बिल आपके सामने शो अप हो जाए, तो वो आप किस तरह से कर सकते हैं। इसके लिए आपको स्कैप करके पीछे आना होगा। पीछे आने के बाद आपको वापस कॉन्फ़िगर में जाना होगा और यहाँ से आपको सेलेक्ट सर्च करना होगा नंबर ऑफ कॉपीज़। यहाँ पर आप देखेंगे नंबर ऑफ कॉपीज़ का ऑप्शन आ गया, इसको डबल क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आप इसकी जितनी कॉपी करना चाहते हो उतनी कॉपी कर लीजिए। मान लीजिए मैंने यहाँ पर दे दिया 3। 3 देने के बाद यहाँ पर एंटर प्रेस करिए। यहाँ पर आपके सामने ऑप्शंस आ रहे हैं, डुप्लीकेट, एक्स्ट्रा कॉपी या ओरिजिनल कॉपी, जो भी आप लेना चाहें वो ले सकते हैं। तो मैंने ले लिया यहाँ पे ऑल। ऑल लेने के बाद मैं इसको सेव कर देता हूँ और स्कैप करके वापस पीछे आ जाता हूँ। पीछे आने के बाद अब आप प्रीव्यू देखिए, देखेंगे यहाँ पर आपकी ओरिजिनल जो बिल था वो आपका शो हो रहा है। इसके बाद अगर आप इसका डुप्लीकेट बिल देखना चाहते हैं तो आप अपने कीबोर्ड से प्रेस करिए page down. Page down press करने के बाद इसे जूम करके वापस दिखा देता हूं मैं आपको। यहाँ देखेंगे आप, आपका डुप्लीकेट बिल आ गया। ये जो डुप्लीकेट बिल होता है वो ट्रांसपोर्टर के लिए होता है। इसके बाद स्कैप कर दीजिए, स्कैप दबा दीजिए। इसके बाद अपने कीबोर्ड से वापस पेज डाउन दबा दीजिए और इसके बाद अगर आप इसे जूम करके देखेंगे तो आपका यहाँ पर ट्रिप्लीकेट बिल भी शो अप हो गया। तो हमने आपको इस वीडियो में बताया कि आप किस तरह से अपनी कंपनी के इनवॉइस के ऊपर लोगो प्रिंट कर सकते हैं, बैंक डिटेल्स प्रिंट कर सकते हैं, आइटम के डिस्क्रिप्शंस ऐड कर सकते हैं, डुप्लीकेट या ट्रिप्लीकेट बिल भी आप इसके अंदर किस तरह से प्रिंट कर सकते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिए। धन्यवाद।